शहर के पुराने अनाज बाजार स्थित पुराने पीपल के पेड़ में दोपहर के करीब ढाई बजे अचानक आग लगने से हड़कंप मच गया तथा किसी को कुछ समझ पड़ने से पहले ही आग ने अपना रुद्र रूप धारण कर लिया। उक्त घटना की जानकारी अग्निशमन विभाग नगर परिषद सावनेर तथा सावनेर पुलिस को प्राप्त होते ही दोनों ही विभागों के साथ साथ समाज सेवी भी हरकत में आ गए। सावनेर अग्निशमन विभाग के वाहन में समय पर तांत्रिक गड़बड़ी होने से तत्काल खापा नगर पालिका अग्निशमन विभाग से संपर्क कर वहां के दमकल विभाग ने तत्परता से घटनास्थल रवाना हुई। लेकिन सावनेर शहर के मुख्य रास्ते पर साप्ताहिक बाजार लगा होने से घटनास्थल तक दमकल विभाग को पहुंचने में काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। वाहन बड़ी मुश्किल से घटनास्थल पर पहुंचा, जिससे करीबी निवासियों ने चैन की सांस ली। खापा नगर परिषद के दमकल विभाग प्रमुख तुषार सुखदेवे, किशोर मोगरे, सावनेर अग्निशमन विभाग के राजू पारदी आदि ने अपने अधीनस्थ कर्मियों के सहायता से करीब एक घंटे तक मशक्कत कर आग पर काबू पाया। अगर घटनास्थल पर पहुंचने हेतु दूसरा रास्ता नहीं होता तो पेड़ से उठने वाली आग के लपटों की चपेट में करीबी घर आने की संभावना को नकारा नहीं जा सकता था। गडकरी चौक से बाजार चौक तक करीब 40 फुट चौड़ी सड़क रोजाना तथा बाजार के दिन पैदल चलने लायक नहीं रहती। ऐसे में किसी बड़ी हादसे की संभावना सदैव बनी रहती है। वक्त रहते शहर के मुख्य रास्ते पर लगने वाले साग भाजी दुकान अन्यत्र स्थानांतरित नहीं किए गए तो किसी बड़ी किसी बड़ी घटना को नकारा नहीं जा सकता। उक्त घटना तथा उपस्थित परिस्थिति पर हमारे स्थानिक संवाददाता ने नगर परिषद सावनेर के प्रभारी मुख्याधिकारी रामेश्वर पंडागड़े से बात करने पर उन्होंने बताया कि आज घटित घटना से संज्ञान लेकर ऐसे घटनाओं की पुनरावृत्ति न हो, इस विषय में कड़े कदम उठाने की बात कही। आग पर काबू पाने हेतु खापा दमकल विभाग के सुरेश पानतावने, अश्विन कोल्ले, रोशन पाटिल, वाहन चालक साबिर शेख, सावनेर नगर परिषद के शुभम गोलाई, जीतू जीवतोड़े, सूरज ढोके, लाला समुद्रे आदि ने परिश्रम लिया। वहीं समाज सेवी अमित झोड़ापे, पत्रकार पांडुरंग भोंगाड़े आदि सहयोग किया है। INBCN NEWS के लिए सावनेर से किशोर ढूंढेले।